नमस्कार दोस्तों, आज की रेसिपी है हमारी egg bread pakora. इंग्रेडिएंट्स है ब्रेड, बेसन, दो अंडे, नमक और मिर्ची। बस तो अंडे तोड़ लेते हैं दोस्तों हम पहले। अंडे तोड़ने के बाद हम इसमें मसाले मिक्स कर देंगे। मसाला में नमक मिर्च के अलावा कुछ भी यूज़ नहीं करना है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा स्वादानुसार नमक डाला और मिर्ची डालूँगा। अभी इसमें दोस्तों बेसन हम मिला लेते हैं। बेसन की जगह पे आप मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, कॉर्नफ्लोर भी यूज़ कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे टेस्ट के हिसाब से आप यूज़ कर सकते हैं। ये रेसिपी बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है दोस्तों। दो मिनट में आप बना सकते हैं। सुबह ब्रेकफास्ट में लीजिए या शाम को चाय के साथ में लीजिए। तो बहुत अच्छी रेसिपी है, टेस्ट भी बहुत अच्छा है दोस्तों इसका। तो बेसन और अंडे को हम एक साथ में घोल लेंगे, अच्छे से मिक्स हो जाए मिक्सर। देखिए तो अभी अच्छे से मिक्स हो चुका है। थोड़ा सा धनिया डाल देता हूँ दोस्तों इसमें। तो अभी पैन मैंने पहले से रखा हुआ है धीमी आंच पे गर्म होने के लिए। तो ज़्यादा तेज़ आंच पे मत रखिएगा, धीमी आंच पे दो टेबल स्पून ऑयल के साथ में लेस ऑयल ही बना रहा हूँ मैं। तो अभी ब्रेड के कट पीसेस करके रखे हुए हैं पहले से ही। तो इसको बैटर में हम डीप करेंगे, दोनों साइड से अच्छे से अंडा और मैदा का बैटर लगाएंगे जो अभी लग चुका है, और इसको हम धीरे से फ्राई कर लेंगे दोस्तों। ज़्यादा देर तक भी एक साइड से फ्राइड मत कीजिएगा, वरना वन साइड आपका जल जाएगा। सो, अभी एक साइड हो चुका है। अंडा और बेसन है तो बहुत जल्दी ही पक जाएगा ये। अच्छे से दबा लीजिएगा इसको ऊपर से, ताकि बीच में अगर कच्चा रहे तो वो भी पक जाए। तो देखो दोस्तों कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है इसका। तो बहुत ही अच्छी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप। दो मिनट का टाइम लगता है और सामग्री भी बहुत कम लेती है। तो tomato sauce, onion and tomato के साथ सर्व किया मैंने। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।